दोस्तो, UPSA Civil Services का Prelims Exam में मन्त में होने वाला है and I hope so, आप लोगों ने form भी फिल कर दिया होगा अब सवाल ये है कि next three months जो है, उसको हम कैसे प्लान करें कि हम effectively अपने Civil Services के Prelims Exam को क्वालिफाई कर पाएं देखिए, वैसे तो, no doubt, hard work is the key for the success लेकिन, वो hard work किस तरीके से करना है, क्या उसमें smartness होनी चाहिए, क्या ऐसे sequences है जिसको हमें ध्यान रखना चाहिए Actually, I am going to talk about each and every subject, कि आपको किस subject को कितने दिन देने चाहिए And मुझे लिखवा के ले लीजिए, उससे ज्यादा दिन आपको किसी भी subject पे नहीं लगाने है कितने revision मुझे करने हैं, कितने test मुझे attempt करने हैं और test attempt करने का तरीका जो है, वो क्या होगा, इन सब के बारे में आज हम जानने की कुस्स करेंगे May month, मतलब आपके पास में March, April और May, 3 months are there, ठीक है? क्योंकि May last में आपका exam होने वाला है, तो obviously 3 months आपके पास में है, उन 3 महीनों का क्या हिसाब होना चाहिए, इसके बारे में हम जानेंगे देखिए, अब जानने से पहले क्या होता है, अगर आपको किसी भी चीज के तैयारी करनी है, किसी भी चीज में successful होना है, तो सबसे important क्या है इसमें, सबसे important है अपने target को जानना, कि आपका actual target क्या होना चाहिए, आपको actual number of questions कितने attempt करने चाहिए, आप exam में जा रहे हैं, तो क्या cut off रहने वाली है, और मुझे इतने marks अचीव करने ही है, तो इसके लिए हम देखेंगे cut off के बारे में, आपको पता है कि prelims में means exam है, ठीक है, उनकी cut off होती है, लेकिन prelims exam की cut off के बारे में specifically हम बात करने वाले हैं, कि आपका prelims exam जो है, उसकी cut off क्या रहती है, अगर मैं prelim exam की बात को है, तो पांच साल का trend, एक साल के trend से समझ नहीं आता है, पांच साल का trend हम देखेंगे, सबसे पहली चीज़, आपके prelims में दो exam हो रहे है, general study and CSET, देखें, पहले क्या हुआ करता था, CSET का paper काफी असान आता था, इसलिए आप उसको neglect कर सकते थे, ठीक है, कोई ब ये 33% marks आपके आएं, क्योंकि अगर ये नहीं आ रहे हैं, इसका मतलब ये है, कि फिर हमें कुछ attempt करने का फायदा नहीं होगा, हमारा सारा hard work खराब हो जाएगा, that's why necessary है कि पहले इसको ensure कीजिए, अगर आप IIT से हैं, IIM से हैं, तो भी इसको granted मत देजिए, at least test attempt कीजिए, ख आपको पता लग जाएगा exactly मेरे कितने marks आ रहे हैं, and yes, important thing, अपने घर बैठके जब test दे रहे होंगे न, तो उसको ऐसा मतलीजिए, कि unlimited time है, या फिर कोई बात नहीं, मेरे को 2 घंटे अलोट करने है, एक घंटे मैं अभी कर लेता हूँ, दूसरे घंटा मैं बाद में दे द time भी अलोट करें, क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं, ये जो noon time होता है, इसको अपने laser art की तरह यूज करते हैं, अपने sleeping arts की तरह यूज करते हैं, अपनी energized body को करने के लिए यूज करते हैं, बट ऐसा नहीं चलेगा, आपको तीन महीने, ये habit डालनी पड़ेगी, कि this is the ideal time, जिसमें मेरा mind जो है, वो active रहना चाहिए, अपनी schedule को कुछ ऐसा कीजिए, कि आप morning में जब सो के उठते हैं, तो शाम को ही सोने की requirement हो, दिन में आपको सोने की requirement ना हो, तीन महीने ये practice कीजिए, अब देखी cut off journal study के बारे में, अगर 2022 की बात करते हो, 23 का तो result अभी नहीं आय है, आएगा उसके पाद cut off आएगी, लेकिन 2022 में general की cut off थी 88.22, obviously 87.54, ST69.35 and so on, अलग-अलग category की cut off थी, पहले तो आप साहे किसी भी category में है, इसी को target कीजिए, we never know की cut off थोड़ा उपर नीचे हो जाए, but still अगर हम target अच्छा राखेंगे, तो हमें आसानी से उसको attempt करने की energy जाजी भी मिलेगी, मेहनत भी करेंगे, वही 2021 में cut off थी 87.54, 2020 में 92.51, 2019 में 98, 2018 में भी 98, मतलब मैं ये approximately कह सकता हूँ, कि 100 से कम ही cut off आपकी रहती है, but still, 88 से 100 के बीच में भी काफी बड़ा difference है, तो सर किसके लिए prepare करेंगे, मैं बोलूँगा, 88 to 95 के बीच की cut off को आप prepare की स cut off ही, आप क्यों अराम से मित जाएगी, अगर इतने माक्स आपके आते हैं, आप आराम से qualify कर जाएंगे, प्रिलिम्स एक्जाम को, ये मेंस की cut off है, मेंस के time के हम बात करेंगे, कैसे उसको strategize करना है, but still, मेंस तो तब दे पाएंगे, जब हम प्रिलिम्स को qualify कर लेंगे, पर आसान है, तो cut off उपर जाएगा, but still, एक ideal जो number होता है, जो आप अपने mind में पहले से setup करके जाएंगे, वो होगा 72, 85, इतने questions तो लगभग आपको attempt करने ही, 72, 85 के आसपास के questions आपको attempt करने ही है, क्यों करने है, let us take an ideal number 75 questions आप attempt करते हैं, 75 questions आप attempt करते हैं, एक ideal number ले ले आप ये मान के चलिए, around 10%, around 10% questions जो है, वो आराम से गलत हो जाते हैं, जब आप high accuracy rate रखते हैं, ठीक है, मतलब, out of 75, आपके पास में 65 questions ही हुए, जो आपके सही हुए, ठीक है, और ये मैं उनके लिए बोल रहा हूँ, जो कि अपना high accuracy ratio मानते हैं, 10% is for those who consider it as a high accuracy ratio, ठीक है न high accuracy ratio, वैसे 7.5 questions बनते हैं, मैंने ideally थोड़ा सा और करके 10 मान लिया, कि आपके 10 questions गलत हो जाते हैं, ठीक है, 7.5 is not a number, 8 मान लेते हैं, चलो, ठीक है, 8 अगर हम यहाँ पे consider करते हैं, तो we will minus 8 और आपके 67 questions सही हो जाते हैं, 67 questions सही attempt करने का मतलब है, on and average 130 के आसपास आपके plus marks मा यह जो आपने 10 questions गलत attempt किये थे, इनका भी one third negative आपको लगेगा, जिसमें आपके marks minus हो जाते हैं, कितने, on and average आपको consider किया जाएगा, कि आपने लगभग लगभग 3.3, मैं मानूगा 4 questions गलत कर दिये, ठीक है, तो मतलब, आपके लगभग 8 marks हैं, वो minus हो जाते हैं, तो आपको 120 type marks आते हैं, यह बहुत ही safe side है, लेकिन अब problem क्या है, जैसा मैंने बताए, जिनका high accuracy ratio होता है, otherwise, मैं काती बार यह देखता हूँ, student 25% questions को incorrect कर देते हैं, मतलब यह हुआ, कि आपने 75 questions attempt किये हैं, तो आपके लगभग 1 fourth question गलत निकल सकते हैं, यह chances है, यह इसका 1 fourth अगर मैं देखता हूँ, तो on an average, it is becoming around 17 के आसपास, अगर मैं बोलो, 16.5 यह 17 मैं बोल सकता हूँ, 17 के आसपास question आपके गलत हो जाएंगे, तो फिर यह बड़ा number होगा, 17 के अगर इसमें से गलत हो गए हैं आपकी, तो फिर आपकी से level पर पहुंच जाएंगे, आपके सही question कितने रह गए हैं, आपके सही question around 58 रह गए हैं, और 58 into 2 is 116, अब उन में से आपका negative mark ही निकल जाएगी, तो आपके लगबग, लगबग, 100 के आसपास marks आजाएंगे, तो ideal number होता है 75, अगर आपका accuracy ratio ठीक है तो, अब आप जब test series attempt करेंगे, तो आप analyze कीजिए, कि आप अगर 40 question, 70 question, ज जलत निकलता है, उससे आप एक ideal number पे पहुंच जाएंगे, अब सवाल है कि सब test series, कितने test attempt करने चाहिए, मैं recommend करूँगा minimum 30 prelims के लिए test आपको solve करने चाहिए, 30 test paper minimum, चीक है, और maximum किस लेवल पे जाए, maximum is 60 test paper attempt कीजिए, ऐसा मत कीजिए कि 4 test series लेया हूँ, 120 या 150 test paper, no, instead of that at least 3 times test series का revision कीजिए, और मैं चाहूँगा, ये test आप 9.30 to 11.30 पे attempt करें, और कम से कम 5 अपने CSET के test भी practice करें, जो कि ideal time UPSC आपका exam लेगा, 2.30 to 4.30 उसी time पे practice करें, so that आपका mind makeup जो है, वो बढ़िया हो जाए, चीक है, आप सवाल आता है, कि सर, last जो आपका revision वाला part है, उस करने है, और आपका March 2 में के अंदर आपको revision पे ज़्यादा focus करना है, प्लिम्स पे ही focus करना है, और कोई भी नए short score refer नहीं करना है, जो आपने किया हुआ है, पूरी साल मैनत की है, उसी को कीजिए, उसी को revise की है, अब सवाल है कि कितने time कि subject को alert किया जाए, upcoming time के अंदर, quality को आप 15 दिन दे सकते हैं, इसका मतलब यह है कि quality जब आप पढ़ रहे हैं, इसका मतलब यह नहीं कि पूरे तिन quality ही पढ़ रहे हैं, test paper आप साथ साथ में attempt करते जा रहे हैं, economy को आप 10 से 11 दिन देंगे, environment 7 to 8 days का time period होगा, geography 10 to 11 days, modern history 10 to 11, and then ancient and art and culture मिलाके 9 to 10 days science and tech 2 to 3 days, और current affair को हर दिन आप 2 घंटे टाइब देंगे, 200 घंटे आप current affair को देंगे, मतलब यह हुआ, कि जब आप quality पढ़ रहे हैं, तभी आप current affair पढ़ रहे हैं, अपने environment, economy, कुछ भी पढ़ा, current affair आपके साथ में, आपको ideally, ideally 4 hours per day, इस subject को देने हैं, 4 hour per day, subject को देने हैं 2 hours आपके current affair के लिए होंगे, और 2 hours कम से कम आप अपना test paper attempt करेंगे, मतलब ideally आपको 8 घंटे study करना ही करना है, more than that, definitely आज के टाइम पे मैं invite करूँगा, हलांकि मैं कहता हूँ कि 8 घंटे study ठीक है, बट अभी के टाइम पे यह 3 महीने जो हाँ, काफी crucial है, मैं बोलूँगा, if possible तो इस test का revision भी same day कीजिए, जो कि आपको 1.5 hour कोस्ट करेंगा, 1.5 घंटा और लगेगा, revision भी साथ में कीजिए, मतलब 9.5 hours अगर आप day में alert करेंगे, मैं इसको best बोलूँगा, क्योंकि अभी का time है, मैंनत करने का time, final month जो होगा, उसमें आप सिरफ concise जो notes है, उसी को पढ़ देना है, क्योंकि last month में, अगर हमें कोई DJs हो गई, तो वो हमारे लिए काफी critical होगी, क्योंकि वो DJs हमारे लिए एक साल को cost कर सकती है, that's why अपने आपका ध्यान रखना बहुत जरूरी है, चीक है, that's all from my side, and this session की PDF को आप यहां से नाउनलोड कर पाएंगे, and this is my Instagram handle, for any kind of support you can contact me over here, best wishes everyone, thanks a lot, bye bye.